नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक्सपर्ट गाइडेंस वीडियो क्लासेस में। ये वीडियो economics lexicon का एक पार्ट है। So let's see what we are going to discuss in today's video. तो आज के वीडियो के डिस्कशन का टॉपिक है organised and unorganised sector. Last video में हमने देखा इंडियाज़ इकोनॉमी और India's economic sector is divided in three basis. तीन बेसिस के ऊपर इंडिया का इकोनॉमिक सेक्टर डिवाइडेड है। पहला था on the basis of activity nature, दूसरा था on the basis of work condition और तीसरा है on the basis of asset ownership. तो प्रीवियस वीडियो में हमने on the basis of activity of nature के बारे में डिस्कस कर लिया that how India's economy is divided on the basis of activity, that is primary, secondary, tertiary, और टर्शरी को सब क्लासीफाई किया गया था क्वाटर्नरी और क्विनरी एक्टिविटीज़ में। फाइन। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं India's economic sector on the basis of work condition, मतलब कि काम करने का कंडीशन कैसा होता है या फिर इनके बेसिस पे इकोनॉमिक सेक्टर कैसे डिवाइडेड है। तो on the basis of working condition Indian economic sector is divided in two parts. यहाँ पर आप इमेज में देख रहे हैं, पहला पार्ट है Organized Sector और दूसरा पार्ट है Unorganised Sector. अब हम इन दोनों को इंडिविजुअली देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे Organized Sector क्या है और Unorganised Sector क्या है। वैसे नाम से ही इनके क्लियर है Organized Sector, अगर आप लिटरल मीनिंग इनका समझते हैं तो आपको एक ब्रीफ आइडिया पता चल जाएगा कि इनका मतलब क्या होता है। आप ऑर्गेनाइज से क्या समझते हैं? कोई भी चीज़ जो भी सिस्टमेटिकली अरेंज्ड हो, सिस्टमेटिकली अरेंज्ड, उनको हम ऑर्गेनाइज कहते हैं, मतलब कि बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज है। जैसे कभी-कभी आप सुनते हैं ना कि आपका बच्चा बहुत ही ऑर्गेनाइज है, या फिर ऑफिस में अगर आप काम कर रहे हैं या फिर कहीं आपने ये ऑर्गेनाइज का वर्ड सुना ही होगा, इसका मतलब क्या होता है। तो इसी तरीके से जो सेक्टर्स पूरी तरीके से सिस्टमेटिकली अरेंज है, मतलब सिस्टम से काम चल रहा है, ऐसा नहीं है कि जिसका जो मन किया जब कर दिया कर लिया, पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, टाइमिंग होती है, हर चीज़ सिस्टमेटिक होता है, वो सेक्टर्स Organized Sectors में आएंगे। तो इनके कैरेक्टरिस्टिक्स या एग्जाम्पल डेफिनेशन समझने से पहले अगर हम आप एक एग्जाम्पल समझ लेंगे Organized Sector का तो बहुत ईजिली आप उसके कैरेक्टरिस्टिक खुद ब खुद निकाल लेंगे, आपको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो जो Organized Sector होते हैं इनके एग्जाम्पल्स क्या होते हैं? इनके एग्जाम्पल्स होते हैं गवर्नमेंट जॉब। अगर आपके घर में कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है then you must be aware of the characteristic of the condition of the job. या फिर आपके घर में कोई प्राइवेट एमएनसी में ही कोई अगर जॉब कर रहा होगा तो उसमें भी आप, अ, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स निकाल लेंगे तो आपको पता चल जाएगा Organized Sector क्या होता है। तो यही सब एग्जाम्पल है, चाहे कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, कोई मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहा है, या फिर कई लोग प्राइवेट कंपनीज में भी जॉब करते हैं, तब भी लगभग सेम कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, थोड़े बहुत डिफरेंसेस होते हैं जो होते हैं। Okay, so let's see what are benefits of working in organise sector. अगर कोई Organized Sector में मान लीजिए आपके घर में आपके पेरेंट्स या फिर आपके रिलेटिव्स या आपके, आपके भाई बहन कोई ना कोई गवर्नमेंट सेक्टर में होगा ही होगा। अगर आपके रिलेशन में नहीं होगा तो आपके अगल बगल आस पड़ोस में कोई ना कोई होंगे, तो आप वहाँ से देख सकते हैं characteristic. So let's take example of a government job. अगर आपके आसपास जिसको आप किसी को जानते होंगे, कोई अगर गवर्नमेंट जॉब या फिर किसी तरीके का कोई जॉब कर रहा होगा, तो आपने देखा होगा टाइमिंग सबसे बड़ा फैक्टर क्या होता है गवर्नमेंट या फिर किसी प्राइवेट जॉब का, मतलब कुल नौकरी जो है उस नौकरी में क्या होता है, टाइमिंग बहुत बड़ा फैक्टर होता है। मतलब अगर कोई डेली रेगुलर बेसिस पे क्या होता है, जनरली क्या होता है, अगर जनरल शिफ्ट हम देखें, इसमें भी बहुत सारे टाइमिंग सेगमेंट्स होते हैं कि शिफ्ट्स में काम करते हैं लोग। जैसे अगर दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं तो कई कंपनीज़ क्या होती हैं, जैसे गवर्नमेंट सेक्टर छोड़ दें हम तो ट्वेंटी फोर आवर्स काम करती हैं। अब ट्वेंटी फोर आवर काम करने के लिए कोई एक इंसान चौबीस घंटे लगातार काम तो कर नहीं सकता है, इसलिए इन ट्वेंटी फोर आवर्स को शिफ्ट्स में डिवाइड किया जाता है। ए बी सी या कोई भी शिफ्ट का नाम दे देते हैं, ये तीनों शिफ्ट आठ आठ घंटे हो जाते हैं। तो आप देखते होंगे कि कोई अगर सुबह दस बजे से जा रहा है तो शाम को पाँच छः बजे वापस चला रहा है। तो इस तरीके से क्या हो रहा है, एक टाइम फ्रेम उनका होता है, फिक्स होता है कि ये इतने बजे से जाएंगे, इतने बजे आएंगे, काम के पर्पज़ से, मतलब काम करने के लिए ऑफिस इतने बजे जाएंगे, इतने बजे वापस आएंगे, बाकी कहाँ जा रहे हैं कैसे जा रहे हैं उससे मतलब नहीं है आपको। But if you just consider the timing of work तो वो फिक्स होता है। ये बहुत ही बड़ा एक फैक्टर है। दूसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक आप क्या देखते होंगे कि सैलरी, जैसे कोई कंपनी में काम कर रहे हैं या फिर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो जो सैलरी उनका होता है एकदम टाइम से आ जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि इस महीने पाँच तारीख को मिल रहा है, अगले महीने दस तारीख को मिल रहा है, फिर पंद्रह को मिल रहा है, फिर किसी महीने दो तारीख को मिल जा रहा है, ऐसा नहीं होता है। जो सैलरी का होता है वो एक डेट फिक्स होता है, चाहे एक तारीख हो, चाहे दो तारीख हो, चाहे तीन हो, कुछ भी हो, लेकिन वो मंथ में एक डेट फिक्स होता है और उसी दिन most of the time salaries आ जाती है। अनएक्सेप्शनल केसेस हो तो बात अलग है, कभी-कभी कंडीशंस ऐसी हो जाती हैं जिसमें टाइम पे सैलरी नहीं आती है, तो वो प्रॉब्लम्स में एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, we will always talk about generalise format. Okay, तो सैलरी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसके अलावा क्या फैक्टर है, अगर कोई जॉब कर रहा है, मान लीजिए कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, फिर प्राइवेट जॉब कर रहा है, तो संडेज़ को लीव होती हैं, महीने में चार दिन छुट्टियां होती हैं लगभग संडे को, या फिर कोई भी डे फिक्स होता है उनका, डिपेंड करता है काइंड ऑफ कंपनी पे। जो एम एन सीज़ हैं कभी-कभी हफ्ते में किसी भी दिन छुट्टी देती हैं, तो डिपेंड करता है काम, मतलब कि कंपनी टू कंपनी डिपेंड करेगा। लेकिन अगर आप बात करें गवर्नमेंट सेक्टर की, तो गवर्नमेंट सेक्टर में लगभग हर डिपार्टमेंट में संडे को छुट्टी होती है, फाइन, एक्सेप्ट, uh, डिफेंस, डिफेंस और पुलिसिंग में या फिर वो कुछ कुछ, uh, जॉब्स में नहीं होता है, लेकिन in most of the cases Sunday को छुट्टी होती है। अपार्ट फ्रॉम दिस, अब संडे को छुट्टी होती है तो ऐसा नहीं कि उनको संडे का सैलरी नहीं मिलता, उनको संडे का भी पैसा मिलता है। इसके अलावा भी आप कभी देखते होंगे कोई फंक्शन पड़ रहा है आपके घर में, आपके घर में या फिर आपके आसपास कोई फंक्शन पड़ रहा है, या फिर आपको कहीं घूमने जाने का मन है, तो आपके पेरेंट्स आराम से छुट्टी ले लेते हैं एक आध हफ्ते का, दो तीन दिन का, और आप लोग घूमने चले जाते हैं, तो उसके भी पैसे मिलते हैं। मतलब वेकेशन पर अगर आप जा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि छुट्टियों के पैसे काटे जाएंगे, कुछ फिक्स अमाउंट ऑफ या fix number of holiday leaves होती हैं जो पेड होती हैं, तो पेड लीव्स भी मिलते हैं जो Organized Sector में होते हैं, ठीक है। इसके अलावा और क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, हेल्थ वगैरह, हेल्थ इंश्योरेंस होते हैं, तो तमाम तरीके के बेनिफिट इनके पास होते हैं जो कि एक Organized Sector प्रोवाइड करती है। और इनके लॉज एंड रेगुलेशन होते हैं, ऐसा नहीं है कि अगर जॉब कर रहे हैं तो आपको आज कह दिए बॉस की आज से आप नौकरी निकाल दिए जाएंगे आपसे, तो बहुत कंडीशंस होती हैं। अगर प्राइवेट में कर रहे हैं, प्राइवेट में खैर हायरिंग फायरिंग हमेशा चलती रहती है, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि रैंडमली कुछ भी कर किया जा सकता है। आपको प्री इन्फॉर्मेशन बताया जाएगा पहले से, तभी क्या कर सकते हैं, नहीं तो निकाल नहीं सकते हैं, चाहे वो कोई भी जॉब हो, चाहे आपका गवर्नमेंट जॉब, गवर्नमेंट जॉब में तो वैसे निकालना नहीं जाता, लेकिन हाँ कभी-कभी सस्पेंशन वगैरह का केस आता है तो उसमें भी इन्फॉर्म करके किया जाता है, रैंडमली कुछ भी नहीं किया जाता है। ओके, तो दिस इज़ अनदर बेनिफिट, मतलब लॉज रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं Organized Sector में।
और अब हालांकि ये पेंशन सिस्टम ख़त्म कर दिया गया है। पेंशन यानी कि आपके रिटायरमेंट बाद भी आपको जीने खाने के लिए पैसे मिलते थे, but now this provision has been removed in almost every sector. लेकिन कुछ कुछ सेक्टर में अभी भी है कि पेंशन मिलते हैं, मतलब आप रिट-, साठ साल तक अगर रिटायरमेंट एज है, आप काम करेंगे उसके बाद भी आपको सैलरी मिलती रहेगी। फाइन। अब ये पेंशन हालांकि कुछ में नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी कुछ, अ, प्रोग्राम्स हैं जिसके तहत आप कुछ पैसे जमा करते जाएंगे तो रिटायरमेंट के बाद हर मंथ आपको थोड़ी बहुत अमाउंट मिलती जाएगी हर मंथ, ताकि आप जी खा सकें। Okay, and there are many other provision like P F होता है, प्रोविडेंट फंड, ई एस आई होता है, तो तमाम तरीके के बेनिफिट मिलती है। पी एफ वगैरह तो आप जानते हैं क्या होता है। पी एफ एक्चुअली क्या होता है, हमारी मंथली सैलरी होती है, जितनी भी सैलरी होती है उसमें से कुछ अमाउंट डिटेक्ट होता है और कुछ अमाउंट गवर्नमेंट फंड से आता है, वो हमारे एक पी एफ अकाउंट बनता है, प्रोविडेंट फंड अकाउंट बनता है, उसमें कलेक्ट होता रहता है, वो पैसे हम अपने ज़रूरत पड़ने पर निकाल सकते हैं। मतलब एक तरीके की ये सेविंग हो गई, मतलब कि जैसे कुछ लोग तो सेविंग कर पाते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते हैं जिनके खर्चा ज़्यादा होते हैं, तो एक तरीके की सेविंग उनके लिए हो जाती है। तो ये कुल मिला के Organized Sector है। तो आपने देखा कैसे हमने सारे कैरेक्टरिस्टिक खुद ही डिराइव कर लिए। अब हम थोड़ा देखते हैं टेक्स्ट में क्या लिखा है, और आप देखेंगे सब कुछ जो हमने डिराइव किया है सारे टेक्स्ट में वही कुछ लिखे होंगे, वही एक्चुअली होता ही है। फाइन। सो Organized Sector क्या होता है, people have assured work and term of employment and regular, मतलब कि जो भी काम होता है, जैसे कोई गवर्नमेंट जॉब में कर रहा है तो उसका टेन्योर फिक्स होगा, साठ साल के एज तक वो जॉब करेंगे तो करेंगे, अगर हाँ कुछ अननेचुरल कुछ नहीं होता है तब वो काम करते रहेंगे। टाइम भी फिक्स होता है, वो हमने देख लिया। और ये एज होती, टर्म होता है, टर्म मतलब पीरियड, कितने साल के लिए काम करेंगे वो भी फिक्स होता है और रेगुलर होता है। ये नहीं कि दो साल काम करेंगे फिर एक साल बैठ जाएंगे, फिर एक साल काम करेंगे फिर दो साल बैठ जाएंगे, नथिंग लाइक दैट। अगर काम स्टार्ट है तो कॉन्टीन्यूसली स्टार्ट रहेगा। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, आप चाहे बैंकिंग जॉब ले लीजिए, आप चाहे डिफेंस के जॉब ले लीजिए, आप चाहे मिनिस्ट्रीज़ में कोई जॉब ले लीजिए, तो कोई भी जॉब गवर्नमेंट अगर कर रहा है तो वो उनके ये कैरेक्टरिस्टिक होंगे। What are the other characteristic? The employee get, uh, assured work and social security. अब सोशल सिक्योरिटी और वर्क मतलब काम तो उसमें हमेशा उनके पास रहेगा ही रहेगा। सोशल सिक्योरिटी होती है कि उनको टेंशन नहीं होता है कि कल मुझे जॉब से निकाल दिया जाएगा या परसों निकाल दिया जाएगा तो हम क्या करेंगे। They have a secure life और सिक्योर जॉब। और ये जो जितने ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो रजिस्टर्ड होते हैं गवर्नमेंट से, मतलब कि गवर्नमेंट के कुछ एक्ट्स एंड रेगुलेशन होते हैं जिनके अंडर में सारे रजिस्टर्ड होते हैं, ताकि क्या होता है, देखिए Organized Sector ऐसा नहीं है कि सिर्फ गवर्नमेंट में ही अवेलेबल होते हैं, कुछ Organized Sector होते हैं प्राइवेट जॉब्स में भी ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़रूरी है, मतलब कि प्राइवेट सेक्टर में भी Organized Sector होता है। अब लेकिन ये कुछ अपना मनमानी ना कर सके, इनके लिए ये गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड होते हैं और गवर्नमेंट से कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ते हैं, जैसे लेबर लॉ हो गया, मिनिमम वेजेस एक्ट हो गया, तो कुछ ना कुछ चीज़ें होती हैं जो कि प्राइवेट कंपनीज़ को भी फॉलो करनी पड़ती हैं ताकि Organized Sector बना रहे। स्कूल्स और हॉस्पिटल जो भी आएंगे वो Organized Sector में कवर होंगे। क्यों कवर होंगे? देखिए स्कूल में आपके टीचर्स हैं, उनको बारह महीने पूरी सैलरी मिलती है। इवन आपका वेकेशन है, जैसे समर वेकेशन हो गया, विंटर वेकेशन हो गया, इसमें काम तो होता नहीं but still they get salary. लगातार काम होता है, मतलब स्कूल तो लगभग चलता ही है हमेशा, सिर्फ वेकेशंस को छोड़ के, तो इनको कॉन्टीन्यूसली काम रहता है और पैसे होते हैं। Same is with hospitals, hospitals पे तो हमेशा काम रहता है because this is health sector. ये सब दो सेक्टर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है Organized Sector में आएंगे, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बताया गया है।
और जो ड्यूटी करने का आवर है वो भी फिक्स है, ये हम पहले देख चुके हैं पहले से ही। और ओवर टाइम अगर कोई करता है, ये पॉइंट हमने डिस्कस नहीं किया था। Organized Sector में अगर कोई ओवर टाइम काम करता है तो उसको एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे, ऐसा नहीं कि उसे फ्री में काम करा लिया जाएगा। ओके, सो ये सारे कुछ Organized Sector में हो गए। अब ठीक इसका जो अपोजिट होगा वही Unorganised Sector हो जाएगा। अनऑर्गेनाइज मतलब क्या होगा, जो सेक्टर्स ऑर्गेनाइज नहीं है, सिस्टमेटिकली अरेंज नहीं है। तो आपने अभी जो जो फैक्टर्स या फिर फैक्ट्स देखे हैं उसका अपोजिट कर दीजिए, वो Unorganised Sector में आ जाएंगे। So let's see what are they. देखिए ये सब्ज़ी बेचने वाले हैं, ये मजदूरी कर रहे हैं, डेली मजदूर वाले, ये अपना कुछ कलाकारी कर रहे हैं। तो ये सब देखिए अनऑर्गेनाइज है। इनका ये नहीं है कि ये किसी दिन, अ, दस घंटे काम कर लिए, किसी दिन बारह घंटे काम कर लिए, किसी दिन दो घंटे कर लिए, किसी दिन किए ही नहीं काम। ये इनके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि इनका एक तरीके का छोटा मोटा बिजनेस और छोटा मोटा काम है, तो ये अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से काम कर लेते हैं। लेकिन फॉल्ट क्या होता है, प्रॉब्लम क्या होता है, ये बहुत पैसे नहीं कमा सकते हैं, सिस्टमेटिक नहीं रह पाते हैं। मंथ में ऐसा नहीं है कि दस हज़ार आ रहा है तो दस हज़ार मंथ में आ ही जाएगा, कभी दस हज़ार आ जाएगा, कभी बीस हज़ार आ जाएगा, कभी कुछ नहीं आएगा। सो इट वेरीज, कुछ फिक्स नहीं होता है Unorganised Sector में। ओके, अब इसमें क्या होता है, अब इसमें देखिए होम बेस्ड वर्कर जो भी है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर है, जैसा कभी हमने दिखाया ना, ये जो जनरल स्टोर वाले हो गए मान लीजिए, या मजदूर हो गए, या फिर जो आर्टिशियंस हो गए, ये सब सारे सेल्फ एम्प्लॉयर में आएंगे। या फिर होम बेस्ड कोई घर पे काम कर रहा है तो वो आ जाएंगे Unorganised Sector में। अब इसमें जो भी एक्ट्स जो भी कुछ होते हैं, एक्ट्स एंड स्कीम गवर्नमेंट के, वो Unorganised Sector फॉलो नहीं करती है। अब देखिए इसमें मैं एक बहुत बढ़िया एग्जांपल अभी मैं बताऊंगा आपको, ये थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। उससे पहले हम थोड़े पॉइंट्स देख लेते हैं। और जो सेक्टर्स होते हैं जनरली इन सेक्टर में इनकम जो होता है बहुत ही लो होता है, इरेगुलर एम्प्लॉयमेंट होता है, मतलब कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा जॉब या काम रहेगा ही रहेगा, और कोई प्रोटेक्शन नहीं रहता है। कोई जैसे ट्रेड यूनियन, यूनियन बनते हैं ना, अगर कंपनीज में आप काम करेंगे प्राइवेट में या गवर्नमेंट में, तो वहाँ यूनियंस होती हैं। यूनियंस क्या होती हैं, यूनियंस मतलब एक तरीके के मजदूरों के एक संगठन होता है जिसमें एक लीडर होता है, यूनियन लीडर कहा जाता है। अब इनको कुछ प्रॉब्लम होती है, इनके समस्याओं को जो कंपनी के ओनर्स हैं उनके पास रखने के लिए ये यूनियंस बनाई जाती हैं। ओके, लेकिन Unorganised Sector में ऐसा कोई यूनियन नहीं होता है। अब देखिए इसका बेनिफिट क्या है, जो Unorganised Sector है, हालांकि ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है, इनको बहुत ज़्यादा पैसे नहीं मिलते हैं या कुछ लोग कमाते हैं तो वो सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी ये हमारे जो नेशनल इनकम है, नेशनल इनकम में सिक्सटी परसेंट का इनका कंट्रीब्यूशन है। सिक्सटी परसेंट बहुत ज़्यादा होता है। देखिए फोर्टी परसेंट Organized Sector से आ रहा है, वहीं सिक्सटी परसेंट अनऑर्गेनाइज, जो कि बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं है। अब ये कैसे आ रहा है देखिए मैं आपको समझाता हूँ। देखिए ये सब जॉब हो गए, जो सेल्फ एम्प्लॉयर हो गए, होम बेस हो गए, ये सब तो ठीक है, लेकिन कभी-कभी कंडीशन क्या होता है, जैसे मान लीजिए कंस्ट्रक्शन साइट का मैं यहाँ पर एग्जांपल ले लेता हूँ। कंस्ट्रक्शन साइट तो पूरी तरीके से ऑर्गेनाइज होना चाहिए, लेकिन कंस्ट्रक्शन साइट में काम कैसे होता है कि इसमें बिडिंग होता है कि मतलब कि अलग-अलग ठेकेदार को काम दे देते हैं। अब ठेकेदार के पास जो मजदूर होते हैं, जो लेबर्स होते हैं, वो काम करते हैं। अब इन मजदूर के लिए भी रूल्स एंड रेगुलेशन लॉ वगैरह बनाया गया है।
लेकिन होता क्या है, ये ठेकेदार अपना पैसा, अपना प्रॉफिट ज़्यादा कमाने के लिए, टू अर्न मोर प्रॉफिट, ये ठेके लेबरर्स के जितने भी फैसिलिटीज़ होती हैं सारे फैसिलिटीज़ इनको देती नहीं है। जैसे मान लीजिए अगर गवर्नमेंट ने मिनिमम वेज एक लेबर का पाँच सौ रुपये रखा है तो ये इनको तीन सौ या चार सौ रुपये ही पर डे का देते हैं। और इनकी अदर फैसिलिटी है, मान लीजिए इनके हेल्थ इंश्योरेंस है या मेडिकल इश्यूज़ हैं, कुछ आता है तो वो भी इन्हीं को कवर करना होता है, लेकिन ये पैसे बचाने के चक्कर में ऐसा नहीं करते हैं। तो ये चाहते तो नहीं है लेकिन फोर्सफुली Unorganised Sector में आ जा रहे हैं। देखिए अब यहाँ पर जब इनको सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही हैं तो ऑटोमेटिकली ये Unorganised Sector में आ गए हैं। तो इसी की वजह से हमारा जो मेजर कंट्रीब्यूशन नेशनल इनकम में है वो Unorganised Sector है। ये तो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, इसी तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ओके, अब इन ऑर्गेनाइज Unorganised Sector के वर्कर्स को बचाने के लिए गवर्नमेंट क्या कर सकती है? देखिए गवर्नमेंट तो करती भी है, बहुत कुछ करती है, लेकिन एक्चुअली वो इंप्लीमेंटेशन में इशू आता है, इसलिए प्रॉब्लमेटिक होता है। जैसे पहला यहाँ पर दिया गया है कि government can fix the minimum wages, यानी कि जितना जो ये है वेज है, सैलरी है, फिक्स होना चाहिए। गवर्नमेंट ने तो किया ही है, और वर्किंग आवर भी फिक्स होना चाहिए। तो गवर्नमेंट तो ऑलरेडी फिक्स कर चुकी है, बट प्रॉब्लम कहाँ आता है, इंप्लीमेंटेशन में आ जाता है। जैसे गवर्नमेंट अगर एक दिन का मजदूरी का रखा है पाँच सौ रुपये, तो ये तो गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया। गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि आठ घंटे ज़्यादा आप काम नहीं करा सकते हैं, बट स्टिल अब लोगों को क्योंकि कम पैसे मिलते हैं, उनको ज़रूरत है, तो वो ओवर टाइम भी करते हैं, भले उनको बहुत ज़्यादा पैसे मिले या ना मिले। गवर्नमेंट क्या कर सकती है, चीप लोन्स प्रोवाइड कर सकती है ताकि लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हो जाएं। सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब कि किसी के प्रेशर में आके काम नहीं करेंगे, अपने आप काम करेंगे, अच्छा पैसा कमाएंगे। बट अगेन यहाँ प्रॉब्लम होता है। देखिए कहने को तो लोन्स वगैरह बहुत ईजिली मिलता है, लेकिन आप प्रैक्टिकली अगर मार्केट में जाके देखें, अगर आपको लोन लेना हो तो देखिए कितना मुश्किल होता है। यहाँ पर मीडिएटर्स बहुत बैठे होते हैं जो कि बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं लोन लेने में। तो ये सब बहुत सारे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं जो आपको फेस करने पड़ेंगे अगर आप जाके मार्केट में या फिर बैंक्स में कहीं पर भी आप देखते हैं। और गवर्नमेंट को क्या करनी चाहिए, चीप और अफोर्डेबल बेसिक नीड्स जो भी होती हैं वो प्रोवाइड करनी चाहिए, जैसे कि एजुकेशन, हेल्थ, फूड। अब जो मजदूर हैं इनके लिए सारी फैसिलिटीज़ हैं। देखिए मैं नहीं कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट नहीं करा रही है, गवर्नमेंट सब फैसिलिटी देती है। गवर्नमेंट जैसे प्राइमरी एजुकेशन देती है आपको, वहाँ पर मिड डे मील भी होता है, आप दोपहर का खाना भी बच्चों को मिलता है। हेल्थ के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स ओपन हुए हैं, खाना तो देती है मिड डे मील की तरह, या फिर सस्ते जो राशन कार्ड पे आपको जो आ, हमारे आ, राशन कार्ड होता है, राशन कार्ड में बहुत सारे लेवल्स होते हैं, जो बीपीएल कार्ड होते हैं, बिलो पावर्टी लाइन, बीपीएल मतलब बिलो पावर्टी लाइन, इन लोगों को बहुत सस्ते में अनाज मिलता है। दो रुपये किलो गेहूँ मिल रहा है, तीन किलो रुपये किलो चावल मिल रहा है, मिलता तो है लेकिन सब तक पहुँच नहीं पाता है। प्रॉब्लम हमेशा सिर्फ और सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन में आती है। पॉलिसीज़ बहुत बनती हैं, फंड्स बहुत क्लियर होते हैं, but the problem is implementation. Proper implementation नहीं होता है क्योंकि मीडिएटर्स बैठे होते हैं जिनको कुछ करना नहीं होता है, बस खा लेना होता है बीच के पैसा। फाइन। नेक्स्ट इज, और क्या गवर्नमेंट कर सकती है? गवर्नमेंट कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सकती है ये अन Organized Sectors के लिए, जैसे कि ओवर टाइम अगर कर रहे हैं तो उनको प्रॉपर पेड दिया जाए, पेड लीव्स दिया जाए उनको, अगर उनको तबीयत उनकी ख़राब है तो उनको छुट्टियां दी जाएँ। तो ये सब प्रोविजंस गवर्नमेंट बना सकती है। बट मोस्ट ऑफ द चीज़ें तो गवर्नमेंट कर चुकी है ऑलरेडी, बट समस्या यही आ रही है। तो ये आप इन बातों का ध्यान दीजिए, अगर कुछ कर सकते हो फ्यूचर में तो please try to solve this problem. Okay, so that's all for today's video.
I hope आपको ऑर्गेनाइज और Unorganised Sector की काफ़ी क्लियरिटी आ गई है। Still if you have any doubts you are free to ask in the comment box. अगर आपको कोई टॉपिक्स डिस्कस करना है या फिर आपको लगता है कि इस टॉपिक को भी वीडियो बनना चाहिए, you can, you can share your views on the comment box so that we can make videos on that particular topic. Thank you for watching this video. See you next video. Till then, goodbye.